एक ओंकार सतगुर प्रसादी। साखी श्री गुरु नानक देव जी के अवतार धारने की। श्री गुरु नानक देव जी की जन्म पत्रिका लिखने की विधि गुरु अंगद जी के दीवान में भाई बुड्ढा जी से आदि लेकर के बहुत से श्रद्धालु सिख उपस्थित थे। तब भाई पैड़ा मुखा लिखने लगा, विक्रमी संवत 1526 कार्तिक मास की पूर्णमासी के दिन श्री गुरु नानक जी के महाराज का जन्म हुआ। उस समय आधी रात्रि से एक घड़ी ऊपर थी। नक्षत्र अनुराधा था, मुहूर्त अत्यंत शुभ था। राय भोए की तलवंडी में माता तृप्ता के घर से श्री कालू बेदी के गृह में गुरु जी प्रकट हुए। कालू जी ने पुत्र जन्म सुनकर के अपने घर पुरोहित जिसका नाम पंडित हरदयालु था, उसके घर जाकर के नमस्कार करके कहा कि पंडित जी, आपकी कृपा से मेरे गृह विखे उत्पुत्र उत्पन्न हुआ है। आप मेरे गृह में चल करके बालक की जन्म पत्रिका लिखें। पंडित जी ने कहा कि मैं पूजा पाठ करके आपके घर में आता हूँ, आप चलें। कालू जी अपने घर में पधारे। दो घंटे दिन चढ़ने के पश्चात पंडित हरदयालु जी कालू के घर में पधारे। कालू जी ने पंडित जी का उचित सत्कार किया और सुंदर आसन पर बिठाया। पंडित जी ने कहा, हे कालू, आप कागज केसर वगैरह ले आओ। तब कालू जी कागज केसर चावल गुड़ आदि थाली में धर के ले गए। पंडित जी ने कहा, हे कालू, आप ये बताओ कि बालक ने जन्म समय में क्या कुछ शब्द किया और समय कौन था? कालू जी कहने लगे कि उस समय दोपहर रात्रि व्यतीत हुए, अभी एक घड़ी व्यतीत हुई थी तथा लड़के ने क्या शब्द किया ये मुझे स्मरण नहीं है। पंडित जी ने कहा, दाई को बुलाओ। जब दौलता नाम की दाई आई तो उसने पंडित जी से पूछा कि हे दाई, लड़के का जन्म समय किस शब्द द्वारा जन्मा था? तो दाई ने कहा, पंडित जी, मेरे हाथों अनेक बालक पैदा हुए हैं, परंतु यह बालक तो अलौकिक ही है। इस बालक ने जन्म लेते समय इस प्रकार किया है जैसे कोई बुद्धिमान पुरुष प्रथम मिलाप कर हंस कर मिलता है। मुझे इस बालक के जन्म की हैरानी हो रही है। पंडित जी ने कहा, हे कालू जी, ये बालक सत्ताईसवें नक्षत्र में उत्पन्न हुआ है। यदि रात्रि के प्रथम दो पहर में जन्मा है तो ये धनी होगा, और यह दो पहर पश्चात जन्म लिया है तो वह रात्रि एक महान रात्रि है। इसके सिर छत्र झूलेगा। मुझे अब यह ध्यान है कि वह कौन सा छत्र होगा जो इस बालक के सिर पर होगा। मैं चाहता हूँ कि आप इस बालक को मैं एक बार देख लूँगा। तब कालू जी ने बालक को पंडित जी के सामने लाने के लिए मांगा। तृप्ता ने कहा कि शीत अधिक है, इसलिए बालक को बाहर ले जाना उचित नहीं है। जब पंडित जी ने बालक के कष्ट का अपने ऊपर लिया और माता तृप्ता जी मान गए, अतः वस्त्र के भीतर बालक को अच्छी तरह लपेट करके कालू जी बाहर लेकर आ गए। पंडित त्रिकालज्ञ था। उसने बालक देख करके सम्मान के लिए उठ करके बालक को दंडवत प्रणाम किया तथा भली प्रकार देखकर कहा कि अब आप इसे भीतर ले जाइए। लड़के को कालू ने भीतर ले ले गए तथा स्वयं पंडित जी से लड़के के नामकरण के लिए अनुरोध किया तथा ग्रहों की दशा का फल सुनना चाहा। पंडित जी ने कहा, हे कालू जी, मैं इस लड़के के बारे जल्दी नहीं कर सकता। कुछ काल सोच विचार करके उत्तर दूँगा। जब त्रयोदश दिन व्यतीत होंगे, तब इस लड़के का नाम रखूँगा और इसे चोला भी पहनाऊँगा। ये कह करके पंडित जी चले गए और तेरह दिन इसी सोच में पड़े रहे। दिन जाते देर नहीं लगती। तेरह दिनों के पश्चात पंडित जी कालू वेदी के घर में आए। शुभ लगन देख करके बालक को चोला पहनाकर उनका नाम नानक निरंकारी रखा। इस पर कालू जी ने आपती की ओर कहा, हे पंडित जी, ये नाम तो हिंदू और मुसलमानों का मिला जुला सा नाम है। नाम कोई और ही होना चाहिए। पंडित जी ने उत्तर दिया, वेदी जी, ये आपका पुत्र दिव्य ज्योति का अवतार है। ऐसा अवतार आज तक नहीं हुआ है। रामचंद्र, कृष्ण, चंद्र आदि के जितने भी अवतार हुए हैं, उनकी पूजा हिंदू करते हैं। परंतु इसका पूजन हिंदू और मुसलमान दोनों ही करेंगे। इसका प्रताप सूर्य की भांति चमकेगा। जन स्थल तथा सब इसकी स्तुति से भर जाएँगे। यदि वह बालक समुद्र तट पर जाएगा तो सागर भी इसके लिए मार्ग छोड़ देंगे। कहाँ तक कहा जाए, ये बालक अद्वितीय होगा और एक पूर्ण ब्रह्म की पूजा तथा स्मरण का प्रचार करेगा। ये बालक पूर्ण धर्मात्मा तथा ज्ञान वैराग्य का अद्वितीय ज्ञाता होगा। परमात्मा के बिना और किसी की पूजा नहीं करेगा।
हे परम मित्र बेदी, मुझे अब ये चिंता है कि इस लड़के के प्रताप का जब सूर्य चमकेगा, उस समय सियात हम रहें या ना रहें, ये बालक पूर्ण अवतार है। नवनाथ चौरासी सिद्ध तथा बावन वीर चौसठ योगनियाँ, भूत प्रेत देवता दानव देविये ऋषि मुनि तथा पीर पैगंबर सभी इसकी आज्ञा शिरोधार्य करेंगे। बालक साधारण बालक नहीं है, वह जगत निर्माता स्वयं अवतार धार करके संसार का कल्याण करने के लिए प्रकट हुआ है। इस प्रकार का करके पंडित जी अपने घर को चले गए। इधर कालू जी अत्यंत प्रसन्न हुए। घर में किसी प्रकार की त्रुटि नहीं थी। बालक के जन्म उत्सव की प्रसन्नता में वस्त्र, अन्न, स्वर्ण और गाय आदि अनेक प्रकार के दान किए। अनेक नर नारी कालू जी तथा तृप्ता जी को बधाई देने आने लगे। सबका उचित सम्मान हुआ।